मैं Farhan और आप देख रहे हैं Indian Media Book. कर्नाटका में Cow Slaughter का जो ऑर्डिनेंस, नया ऑर्डिनेंस पास हुआ, उसके बाद की ये पहली घटना सामने आई है। एक ट्रक ड्राइवर जो अपने ट्रक में 12 से 15 कैटल को रानी बेन्नूर से मैंगलोर ले जा रहा था, उसका नाम आबिद अली है। काउ विजिलेंस के लोग 8 जनवरी के अर्ली मॉर्निंग में उस ट्रक को रोकते हैं जो कि आबिद अली चला रहा था और उसको मारपीट किया जाता है। उसके बाद उसके पास जो कैश अमाउंट था उसको छीन लिया जाता है और साथ में दो मोबाइल को भी लेकर चले जाते हैं। और जो आबिद अली कैटल को लेके जा रहा था उसके ऊपर केस बुक किया गया है और केस ये लगा है कि ये जो कैटल ले जा रहे थे, इन ले जाने का जो तरीका था, सेफ्टी मेजरमेंट जो था, उसको मेंटेन नहीं किया गया था। ये जो केस बुक किया गया है, कर्नाटका का कैटल का जो न्यू ऑर्डिनेंस एक्ट है उसके ऊपर ये केस बुक किया गया है। और आबिद अली का कहना है कि ये जो कैटल है वो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए जा रहा था, ना कि स्लॉटर हाउस के लिए। और उसका ये भी कहना है कि जितने भी डॉक्यूमेंट चाहिए थे उस ट्रांसपोर्ट करने के लिए, वो सारे डॉक्यूमेंट उसके पास मौजूद थे। और इसके ट्रक को वहाँ के किसी आदमी ने जो ये कैटल को ख़रीदा था उसको हायर किया था और आबिद सिर्फ एज ए ट्रक ड्राइवर उस कैटल को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जा रहा था। तो कर्नाटका में कैटल का जो ये नया ऑर्डिनेंस का, उसके बाद ये पहली घटना सामने आई है। बात ये कि बहुत सारे लोगों का पहले से कहना था कि ये जो छोटा सा लूप होल है जिसका लूटपाट करने वाले इसका फ़ायदा उठा सकते। तो देखना पड़ेगा गवर्नमेंट ऐसे हादसे होने के बाद क्या एक्शन लेती है। Thank you so much watching Indian Media Book.